Hello friends, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में Velavadar National Park के बारे में जानेंगे, जो ब्लैकबक के लिए काफ़ी फेमस है। So let us start. Velavadar national park Gujarat राज्य के भावनगर ज़िले में स्थित है। यहाँ ब्लैकबक की संख्या अधिक होने के कारण इसे blackbuck national park के नाम से भी जाना जाता है। इस park के दक्षिण में खंबात की खाड़ियाँ हैं। ये park लगभग 34 किलोमीटर वर्ग क्षेत्र में फैला हुआ है। अगर यहाँ के इतिहास के बारे में जाने तो ये क्षेत्र पहले भावनगर के रियासत के महाराजा का शिकार क्षेत्र था। दूर क्षेत्र में फैला घास के मैदान में पहले बहुत अधिक संख्या में ब्लैकबक यानी यानी कृष्ण मृग रहते थे, जिनका शिकार राजा महाराजा किया करते थे। उत्तर की तरफ यहाँ बंजर भूमियाँ हैं, लेकिन कई क्षेत्र में कृषि भी होती है। ये समतल सूखी घास के मैदान में कई तरह के जानवर पक्षी पाए जाते हैं, जो यहाँ का पारिस्थितिकी तंत्र है। ब्लैकबक के लगातार शिकार करने के कारण इनकी संख्या में काफ़ी गिरावट आने लगी थी। फिर इसे बचाने के लिए फिर से बसाया गया। सन उन्नीस सौ उनहत्तर में इसे एक अभयारण्य के रूप में घोषित किया गया और 1976 में इस park को एक राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा मिला। आज इस park में संरक्षण के कारण काले हिरणों की संख्या में धीरे-धीरे वृद्धि आई है। अभी इनकी संख्या लगभग 2000 के करीब है। इस park में ब्लैकबक के अलावा वुल्फ, चीता, लेजर फ्लोरिंग बर्ड, भेड़िया, सियाल, जंगली बिल्ली, जैकाल और बहुत तरह की पक्षियाँ भी देखी जा सकती हैं। तो ये था blackbuck national park से जुड़ी कुछ important information. So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.